नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल Aapki Baithak में। तो आज हम आप सभी के लिए लेकर आए हैं पंजाब राजनीति से जुड़ी एक बड़ी अपडेट। जी हाँ दोस्तों, जैसा कि आप सब जानते हैं कि पंजाब में फरवरी के महीने में 2022 के विधानसभा चुनाव होने वाले हैं, तो इसी बीच पंजाब में राजनीतिक उथल-पुथल मची हुई है। पंजाब में राजनीति खूब गरमाई हुई है, जैसा कि इस वर्ष यानी कि 2022 में विधानसभा चुनाव होने वाले हैं। जहां राज्य में पहले किसानों का मुद्दा गरमाया हुआ था, अब वहां नया मुद्दा सामने आ रहा है। जी हां दोस्तों, दलित वर्ग का मुद्दा सामने उछलने लगा है। फरवरी 2022 में विधानसभा चुनाव को देखते हुए हर पार्टी अपना अपना कार्ड खेलने की कोशिश में लगी हुई है। पिछले साल जब इन्हीं दिनों केंद्र सरकार ने तीन कृषि कानून जारी किए थे तो पंजाब में इसका जबरदस्त विरोध किया गया था। पंजाब में माहौल किसानों के पक्ष में देखते हुए आम आदमी पार्टी ने किसानों के साथ अपना समर्थन दिया था, वो किसानों के समर्थन में उतर आई थी और साथ ही अकाली दल ने भाजपा के साथ अपने सभी नाते तोड़ दिए थे। और अब फिलहाल के दिनों में एक नया मुद्दा सामने आ रहा है जो कि है दलित वर्ग से जुड़ा हुआ। जी हाँ दोस्तों, सूत्रों के हवाले से ये खबर आ रही है कि भाजपा 2022 विधानसभा चुनाव में मुख्यमंत्री के तौर पे एक दलित वर्ग से एक चेहरा सामने लेकर आ सकती है। ये खबर अभी पुख्ता नहीं है, सिर्फ और सिर्फ सूत्रों के हवाले से ये खबर आ रही है। वहीं दूसरी ओर शिरोमणि अकाली दल के प्रधान सुखबीर बादल ने भी ये ऐलान कर दिया है कि अगली सरकार यानी कि विधानसभा चुनाव में अगर उनकी जीत होती है तो वह दलित वर्ग से उप मुख्यमंत्री बनाएंगे। वहीं दूसरी ओर साथ ही भाजपा और कांग्रेस के अलावा आम आदमी पार्टी में भी काफी राजनीतिक उथल-पुथल देखने को मिल रही है। जी हाँ दोस्तों, आम आदमी पार्टी के तीन बागी विधायक कांग्रेस में आज शामिल होने वाले हैं। अगर हम उन तीन बागी विधायक विधायकों की बात करते हैं तो उनमें आपके आ जाते हैं पिरमल सिंह खालसा, दूसरे आपके आते हैं जगदेव सिंह कमालू और तीसरे आपके आते हैं SukhpalKhaira. जी हाँ दोस्तों, काफी राजनीति में आपको उथल-पुथल देखने को और अभी कांग्रेस की ओर से भी एक बड़ी खबर आ रही है। जी हाँ दोस्तों, अभी दो से तीन दिन पहले NavjotSinghSidhu Congress हाईकमान से मिलने के लिए गए थे। काफी महीनों पंजाब राजनीति से दूर होने के बाद उनका एकदम कांग्रेस हाईकमान से मिलना पंजाब कांग्रेस में काफी उथल-पुथल का कारण बन जाता है। और साथ ही आज पंजाब मुख्यमंत्री CaptainAmarinderSingh भी कांग्रेस हाईकमान से मिलने के लिए जाएंगे।
तो ये देखने वाली बात होगी कि आने वाले दिनों में पंजाब की राजनीति क्या मोड़ लेती है, किस करवट जाती है। और जैसे ही इस बारे में कोई भी नई अपडेट आती है तो उसके साथ हम आप सभी के साथ जुड़ जाएंगे। तो ये थी आज की लेटेस्ट न्यूज़ राजनीति से जुड़ी हुई आप सभी के लिए। तो इसी तरह की अपडेट्स के लिए आप सब जुड़े रहिए आपके अपने चैनल Aapki Baithak के साथ। So thank you everyone.